दुबई में मेरी जिस जगा पर जोग लगी है मैं वो आपको जगा दिखाता हूँ कितनी सी है और उसमें क्या क्या है यह में दर्वादा है जहां से एंटर होती है ठीक है इसके बाद यह क्याबनिट है इसमें क्या है । बोकस बोकस सारे में दिखाता हूँ क्या गाया इसमेंyards इसमें भी यह बर्गर वगारा की चीजेंगे है उस के बाद आ जाते हैं कि तरफ यह क्या के पढ़ा हुएगा ईदेखिए पती जिसे पर रभिएग इसमेर कीज फ्रीज कि इसके बाद यह चोटा फिंच आगे है कि ओल्ड रिंग का हर तरह के जितने मर्दी जी चाहे हम इसको पी सकते हैं कि प्रिवाना तरह कि नहीं पीने इतने मर्दी पानी है कि यह उपर एस ही लगा हुआ है इसमें चिकन बनता है इसमें फ्राइज बनता है यह बर्गर बनाने के लिए इसके बाद यह वो जगह जहां पर बर्गर बनता है यह सोस है जो इस्तमाल होते हैं यह नीचे बन में राठ है इसके बाद यह भी है खाला बालो इसको अरभी में खाला बालो कहते हैं पता नहीं और दू में क्या कहते हैं मैंने पहली बार यह दर देख यह सेंडूज के यह ग्लाब्स के लिए अभी दर से कम्प्यूटर यह इतना सारा सेट अप है जहां पर मेरी जोब है इस बार दर्मादे से सामने खड़े होगर भी आपको दिखाता हूं लुक यह देखे लिए यह लुक है इतने सेट अप मेरी जोब है बस पाकिसानी टाइम पांच बज़े से लेकर रात बारा बज़े तक अब कस्टमर है तकरीबन कितने कस्टमर है मेरे हैर से 20 या 22 कस्टमर का यहां पर आडर होते है इतने गड़र बाकि फुल टाइम इस चेर पर मैं बैठे ही रहता हूं यह यह ड्यूटी मेरी तो सेटब आपको कैसा लगा है अगर अच्छा लगा है तो बताजिए का ज़रूर मुझे मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में ओके अपना बहुत सारा ख्यार रखिएगा टेक केर एंड अल्ला हाफीज प्रस अपा क्सार बांज गशा्व में थालिधाण को था पर मैं आपके का ख्याय श्याद।